हाय फ्रेंड्स, नमस्कार and welcome back to Study Classes. तो प्यारे दोस्तों, वो घड़ी आ चुकी है जिस examination की तैयारी काफी समय से चल रही थी, वो examination फाइनली कंडक्ट होने वाला है। ज्यादा समय नहीं है, examination ऑलमोस्ट आपके सिर पे आ चुका है। तो उम्मीद करते हैं अब examination आ चुका है तो आप बाकी सब चीजों को, बाकी सब टेंशनों को भूल चुके होंगे, साइड पर रख चुके होंगे और अब सारा फोकस आपका इसी examination की तरफ होगा। पढ़ाई तो हमने कर ही ली है, पढ़ाई तो काफी कुछ कर ली है, बट कुछ और टिप्स है, कुछ और सजेशंस है जो आपको लास्ट मिनट पे देना चाहूँगा, शेयर करना चाहूँगा आपके साथ, और वही आज मैं देने वाला हूं। तो आइए फटाफट से इन टिप्स की बात यहाँ पे कर लेते हैं। तो अब लास्ट मिनट का समय है, ज्यादा समय नहीं है, तो अब क्या किया जाए इस टाइम पे? इस टाइम पे क्या आप कोई नया टॉपिक, नया चैप्टर, नया यूनिट उठाकर बैठ जाएँ? नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना इस समय आपने। इस समय आपने जो पुराना पढ़ा हुआ है वो रिवाइज कीजिए। अगर आपको ध्यान है तो मैं हमेशा आपसे कहता हूं कि अपना एक पेपर, एक कॉपी बना के रखिए एक दिन पहले रिवीजन के लिए। उसमें वो सब चीजें लिखिए, वो सब फॉर्मूलाज लिखिए, वो सब फैक्ट्स लिखिए, ईयर्स लिखिए जो आप हमेशा भूल जाते हैं और आपको एग्जाम से एक दिन पहले पढ़ के जाने होंगे। तो आप उन चीजों को रिवाइज कीजिए ताकि examination के दिन आपको वो चीजें याद आ जाएं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स याद आ जाएं, अकाउंटिंग स्टैंडर्ड याद आ जाएं, फॉर्मूलाज याद आ जाएं। तो वो सारी चीजों को रिवाइज कीजिए, कुछ नया पढ़ने की जरूरत नहीं है। अगर आपने अभी भी कोई ऑनलाइन मॉक टेस्ट नहीं लगाया तो एक आधा मॉक टेस्ट जरूर ऑनलाइन प्रैक्टिस करके देख लेना। और आपका जो एडमिट कार्ड आ चुका है उसे एक बार निकाल के उसमें जो इंस्ट्रक्शंस वगैरह दी हुई हैं उसे एक बार अच्छे से रीड आउट कर लेना, ताकि कोई ऐसी चीज हो जो कि आपको लेकर जानी हो, कोई फोटोग्राफ, कोई आईडी प्रूफ लेकर जाना हो तो आप ले जाएं। तो इंस्ट्रक्शंस वगैरह आप सारी एक बार अच्छे से रीड कर लेना और ज्यादा स्ट्रेस करने की जरूरत नहीं है भाई। आपने तैयारी करी है इस examination की, कोई एक महीना दो महीने नहीं करी, इतने सारे महीने इतने सारे दिन लगाकर तैयारी करी है आपने और मैंने मिलकर पढ़ाई करी है। तो भैया जो पढ़ाई करी है उसका कुछ रिजल्ट हमें मिलेगा। पढ़ाई एक दो दिन में नहीं होती है। पढ़ाई जो है, आपने इस examination की पढ़ाई तो मैं मानता हूँ इलेवन ट्वेल्थ से शुरू कर दी थी, वहाँ से आप चीजें पढ़ते आ रहे हैं जो कि आज इस एग्जाम में पूछ रहे हैं। तो आपको एक दो दिन की कोई ज्यादा स्ट्रेस लेने की जरूरत नहीं है। आप बेझिझक होकर जाइए, बिंदास होकर जाइए और इस examination में अपना जो बेस्ट है उसे परफॉर्म कीजिए। अपना जो बेस्ट जो आप दे सकते हैं वो जाके वहाँ पे अपना देकर आइए। कई बार क्या होता है, बहुत ज्यादा स्ट्रेस, बहुत ज्यादा टेंशन के चक्कर में गड़बड़ ज्यादा हो जाती है और आते आते सवाल भी गलत हो जाते हैं। तो जो लोग कई बार बहुत ज्यादा पढ़ लेते हैं ना, वो कई बार ज्यादा ओवर स्ट्रेस भी हो जाते हैं कि अरे इतना सारा पढ़ लिया फिर भी ना आया तो, अगर मुझे examination में कोई चीज याद ना आई तो, तो ये सब चीजें से आपको बचना है, है ना। जो भी आपने पढ़ाई करी हुई है, अगर आप खुले दिमाग से एग्जाम में बैठे होंगे ना, आपको कहीं ना कहीं क्लिक कर जाएगी, आपको वो चीज याद हो जाएगी। अपने पे भरोसा रखिए, कॉन्फिडेंस बिल्कुल भी आपको लूज नहीं करना। तो चलिए बात करते हैं ड्यूरिंग द examination की। तो examination का समय है, examination स्टार्ट हो चुका है, आप कंप्यूटर आपके सामने है, चेयर पे बैठे हुए हैं, तो उस समय आपको किन चीजों का ध्यान रखना है।
देखो, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस ऐसे होंगे जो कि आपका टाइम बर्बाद करने के लिए ही पेपर में डाले हुए हैं। हो सकता है कोई बहुत बड़ा मैथ्स का सवाल आ जाए, बहुत बड़ा टाइप का न्यूमेरिकल आ जाए, आपको ईओक्यू का न्यूमेरिकल दे दे जिसमें आपको अंडर रूट करके निकालना हो। तो एग्जामिनर अगर कुछ ऐसा डाल रहा है तो वो चाहता है कि आपका टाइम बहुत ज्यादा खोटी हो जाए, टाइम वेस्ट कर डाले आपका। तो हमने वो नहीं होने देना, हमने अपना टाइम वेस्ट नहीं होने देना। तो ऐसे सवालों पे ज्यादा टाइम नहीं लगाना है जो कि आपको लग रहा है कि बहुत टाइम ले लेंगे और बाकी सवाल आप अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, आपका पेपर छूट जाएगा। तो ऐसे जो सवाल होंगे उनसे आपको बचकर आगे निकल जाना है। किस तरीके से आगे निकलेंगे, क्या तुक्का लगाना चाहिए या फिर छोड़ देना चाहिए, वो आगे आपको अगले, अगली स्लाइड पे मैं आपको सिखा दूंगा। और देखो, कोई भी सवाल आपके सामने आता है तो उस सवाल को बड़े ध्यान से पढ़ना जरूरी है। कई बार क्या होता है, हम फटाफट से सवाल को पढ़ते हैं और उसमें कुछ कीवर्ड स्किप कर देते हैं। जैसे कई बार हम नॉट वर्ड या इनकरेक्ट वर्ड इसको पढ़ते नहीं है और इससे सवाल का पूरा मीनिंग चेंज हो जाता है और फिर हम अपना आंसर गलत मार्क करके आ जाते हैं। तो सवाल आ रहा है, आपका माइंड थोड़ा सा उस टाइम पे क्या होगा, स्ट्रेस में हो सकता है, कंसंट्रेशन हो सकता है पूरी ना बन रही हो, बट आपको कोशिश करनी है कि आप फिर भी सवाल को अच्छे से पूरा रीड करें और फिर ही अपना आंसर वहां पे मार्क करें। ऐसा करने से डेफिनेटली आपको इंप्रूवमेंट होगी। कुछ ऐसे सवाल जिनका आप आंसर गलत कर देते उनका आप सही करके जरूर आएंगे। देखो अब क्या होगा कि इस पेपर में कुछ तो ऐसे सवाल होंगे जो आपको आते हैं, कुछ ऐसे होंगे जिनकी हवा नहीं लग रही, कभी सुना नहीं उन सवालों के बारे में, उनमें जो वर्ड्स टर्म्स यूज है कभी सुनी नहीं है। तो कुछ सवाल ऐसे होंगे और कुछ सवाल इनके बीच में होंगे, यानी कि उन सवालों के बारे में आपको एग्जैक्टली तो नहीं पता, बट हाँ कुछ कुछ जानकारी है, तो वहां पे आपको गेस वर्क लगाना पड़ेगा। जो गेस वर्क लगाएंगे ना तो उसमें आप एलिमिनेशन मेथड लगा सकते हैं, यानी कि आप उस ऑप्शन को हटा सकते हैं जो आपको पता है आंसर है ही नहीं है, उसको हटा दिया, जो बची उसमें से जो आपको लग रहा है उसे टिक कर दिया। तो गेस वर्क करना है तो थोड़ा सा स्मार्टली करना है और एलिमिनेशन मेथड का आप यहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपने पहले प्रैक्टिस करी है, अच्छे से प्रैक्टिस करी है, तो आप ये ऑलरेडी सीख चुके होंगे। इसके अलावा कई जो स्टूडेंट्स होते हैं ना, वो असर्शन रीजनिंग के सवालों से डर जाते हैं। उनको असर्शन रीजनिंग का सवाल है, वो डर गए। कई तो स्ट्रेस में आ जाते हैं, अरे बाप रे इस सवाल का आंसर नहीं हो रहा, ये पेपर मेरा पास ही नहीं होगा, इतना तक सोच बैठते हैं। तो ऐसा नहीं है, असर्शन रीजनिंग के सवाल होंगे, हाँ चार पांच सात सवाल होंगे, तो इन सवालों के चक्कर में हम पूरा का पूरा पेपर थोड़ी बर्बाद कर देंगे। तो आपको उन सवालों को पढ़ना समझ में आ रहा है तो ठीक है, वरना गेस कीजिए और आगे बढ़ जाइए। ऐसा ना हो कि एक दो सवालों के चक्कर में आप अपने बाकी के सवाल गलत कराएं या पेपर छोड़ाएं या फिर कॉन्फिडेंस ही लूज करके बैठ जाएं, तो ऐसा नहीं करना। तो किसी भी एक सवाल से आपको बहुत ज्यादा डिस्ट्रैक्टेड होने की जरूरत नहीं है। 150 सवाल पेपर में आने, और अगर आप 100 सवाल सही कर लेते हो ना तो 100% JRF हो जाता है। तो 50 गलत भी करके आ गए तब भी 100% JRF हो जाएगा। तो इतना टेंशन एक सवाल का नहीं लेना और आपको अच्छे से जो आता है वो आपको अच्छे से अटेम्प्ट करके आना है।
तो प्यारे दोस्तों, जब आप पेपर अटेम्प्ट करेंगे, आप कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट अटेम्प्ट करेंगे NTA का, तो आपको कुछ ऐसे ऑप्शन देखने को मिलेंगे। आपकी स्क्रीन पे सवाल चलेंगे। सबसे पहले तो आपकी कुछ पर्सनल डिटेल वगैरह वहां से भर देंगे आप, और आपका जो examination शुरुआत होगा तो इस तरीके से, इस तरीके से स्क्रीन चलेगा, इस तरीके से सवाल आने आपके पास शुरू हो जाएंगे। तो कुछ ऐसा इंटरफेस आप एक्सपीरियंस करेंगे। तो देखो यहाँ पे आपको सवाल दिख रहा है, सवाल के नीचे आपको तीन चार चीजें दिख रही हैं, ऑप्शन आप मार्क कर सकते हैं, और यहाँ पे लिख रहा है सेव एंड नेक्स्ट करना है, क्लियर करना है, save and mark for review करना है, mark for review and next करना है। तो अकॉर्डिंगली आप अपना आंसर चूज करेंगे और अकॉर्डिंगली इसे सेव करेंगे या फिर रिव्यू करेंगे और उसके बाद अगले सवाल पे चले जाएंगे। अब देखो जिस सवाल का आंसर आपको आता है वहां तो कोई दिक्कत की बात नहीं है, आपने आंसर को टिक किया, उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट किया, आगे बढ़ गए। बट जहां पे जहां पे आपको सवाल का आंसर पता नहीं है या फिर आप श्योर नहीं है कि ये आंसर है या नहीं है, तो वहां पे क्या किया जाए? देखो या तो आप उस सवाल को छोड़ दीजिए और आगे बढ़ जाइए, एक ऑप्शन ये है। बट बेहतर ऑप्शन मेरे हिसाब से कि आप उसका जो आपको लग रहा है आंसर हो सकता है वो लगा दीजिए और साथ ही उसे save and mark for review कर दीजिए। यानी कि ये जो सवाल है ये आपने मार्क फॉर रिव्यू कर लिए, ये आपको अलग से हाईलाइटेड हुए दिखेंगे। जैसे आप देख सकते हैं ना, जो answer and mark for review है वो ऐसे कुछ कलर में आपको दिख जाएंगे, ऐसे कुछ कलर में आपको पता लग जाएंगे और बाद में आप इन सवालों पे जा सकते हैं। अगर समय मिलेगा तो जाएंगे, रिव्यू कर लेंगे। अगर समय नहीं मिला तो उस केस में जो आंसर आपने दिया होगा, चाहे वो गेस था या फिर जो आपको लग रहा था वो दिया था आंसर, वही आपका इवेल्युएशन में कंसीडर हो जाएगा। तो इसीलिए आप या तो सेव एंड नेक्स्ट करना या save and mark for review करना। आप ऐसा मत करना कि कुछ डाउट हो रहा है तो उसे छोड़ दिया, मार्क फॉर रिव्यू करके नेक्स्ट चले गए, ऐसा मत करना। आंसर जरूर देना, आंसर दे के फिर उसे save and mark for review कर लेना, ताकि अगर आपका तुक्का सही बैठ गया, बाद में टाइम नहीं मिला रिव्यू करने का, तब भी आपके जो मार्क्स है, जब भी आपका जो आंसर है वो कंसीडर यहाँ पे हो जाए। तो इस चीज का खास ध्यान आप रखिएगा। तो कई बार क्या होगा, ऐसे सवाल आएंगे जो आपको कंफ्यूज करेंगे, तो उनमें आप ऐसी स्ट्रेटेजी फॉलो कर सकते हैं। कोई नेगेटिव मार्किंग इस पेपर में नहीं होती है, तो कोई सवाल छोड़ के नहीं आने अपने को, अपने को आते नहीं आता, लगा के सब आना है। कई बार किस्मत साथ दे देती है और आपके तुक्के भी सही बैठ जाते हैं, तो लगा के सब कुछ आना है, डरना नहीं है, सभी सवालों के आंसर लगाकर ही आने हैं। सो थैंक यू प्यारे दोस्तों, ये थी कुछ टिप्स आपके लिए, कुछ सजेशंस आपके लिए। उम्मीद करते हैं इनसे आपको जरूर फायदा मिलेगा examination के टाइम पे। And this is it for today. Thank you, bye, take care, all the best. बहुत ही जल्द मिलते हैं आपके साथ दोबारा और करते हैं इस एग्जाम की एनालिसिस। बाय।